हमारे भारत में दो ऐसी स्कीम्स हैं जो सब्सिडाइज्ड फूड प्रोवाइड करते हैं ज़रूरतमंद लोगों को। ये scheme Ministry of Consumer Affair, Food and Public Distribution के द्वारा चलाई जाती है। हाल ही में इसने 1.24 करोड़ बेनिफिशियरीज को और ऐड किया है। पहली स्कीम इसमें NationalFoodSecurityAct 2013 के तहत लाई गई थी। इसमें रूरल पॉपुलेशन का 75% तक और अर्बन पॉपुलेशन का 50% तक कवर किया जाता है। लगभग 80.11 करोड़ लोग बेनिफिशियरीज हैं इसके, और इसे सरकार को अभी और बढ़ाना है। पहले ये काम सरकार वेलफेयर के लिए करती थी, लेकिन अब उसे ह्यूमन का राइट बना दिया गया है। वेलफेयर से राइट बेस्ड अप्रोच अपनाई जा रही है अब। अब NationalFoodSecurityAct के तहत 5 kilogram food grain per person per month दिए जाते हैं। परिवार के हर एक इंसान को 5 किलोग्राम फूड ग्रेन्स मिलेंगे ही पर मंथ। ये फूड ग्रेन्स कम प्राइस में मिलते हैं, सब्सिडाइज्ड प्राइस में। राइस या चावल मिलता है 3 रुपये पर किलो में, वीट या गेहूं मिलता है 2 रुपये पर किलो में, और न्यूट्री सीरियल्स मिलते हैं 1 किलोग्राम पर किलो में। न्यूट्री सीरियल्स मतलब मोटे अनाज, पोषक अनाज। अब इसमें वुमन एम्पावरमेंट के लिए भी कुछ पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि किसी भी परिवार में जो सबसे कम उम्र की वुमन होगी, जिसकी एज 18 साल से ज़्यादा होनी चाहिए बस, तो स्कीम के तहत उसे उस घर का हेड घोषित करते हुए राशन कार्ड इशू किया जाएगा। इसके अलावा प्रेग्नेंट वुमेन्स और लैक्टेटिंग मदर्स को मैटरनिटी बेनिफिट्स भी मिलेंगे जो 6000 रुपये से कम नहीं होंगे। अब यदि ये सुविधाएं किसी वुमन को नहीं मिल रही हैं तो उस केस में आपको फूड सिक्योरिटी अलाउंस भी दिया जाएगा। तो ये सारी बातें लिखी हैं NationalFoodSecurityAct 2013 में। अब दूसरी स्कीम भी है Antyodaya Anna Yojana. इसे बहुत गरीब परिवारों या poorest of the poor families के लिए शुरू किया गया था ताकि उन्हें उनके फूड ग्रेन राइट दिए जा सके। इसमें पर पर्सन काउंट नहीं किया जाता, हर एक फैमिली को 35 किलोग्राम अनाज पर मंथ दिया जाता है। ये स्कीम 25 दिसंबर सन 2000 को शुरू की गई थी। इसमें वही परिवार एलिजिबल होंगे जिनके पास आय का स्थायी स्रोत नहीं है। अब देखिए, ये दो स्कीम तो परमानेंट थी, लेकिन इनके अलावा भी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना चलाई गई थी सन 2020 में। कोविड नाइन्टीन का समय था, इसलिए ये योजना चलाई गई थी गरीब लोगों की हेल्प करने के लिए। इसमें 5 किलोग्राम राइस और वीट मतलब गेहूं और चावल पर मंथ हर एक पर्सन को दिया गया था। ये भी NationalFoodSecurityAct के तहत ही था। 80 करोड़ बेनिफिशियरीज थे इसमें। तो टाइम टाइम पर सरकार ज़रूरत पड़ने पर ऐसी स्कीम भी लाती रहती है। पहले की दो स्कीम याद रखिएगा, NationalFoodSecurityAct 2013 के तहत जो चली थी और Antyodaya Anna Yojana जो है। I think topic समझ आया होगा। Thank you so much for listening. Subscribe the channel and also share the video.